देखें तो आज Nifty और bankNifty में तगड़ी गिरावट रही। Nifty 331 पॉइंट और Bank Nifty 721 पॉइंट आज गिरे हैं। क्या रीज़न है इसके पीछे कि क्यों गिर रहा है मार्केट, ये हम समझेंगे Daily Market Review में। सबसे पहले बात करें तो जिस तरीके से फेडरल रिजर्व का कल बैठक था, कल मीटिंग्स थी, उस मीटिंग्स में डिसाइड हुआ कि मीटिंग में seven point five point seven five percent rate hike होगा, मतलब जो इंटरेस्ट रेट है वो हाइक होगा। अब देखें तो अमेरिका में 40 साल के उच्च उच्चतम स्तर पर इन्फ्लेशन चल रहा है, मतलब 8.60% का वहाँ पे इन्फ्लेशन है। अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात करें, अगर हम एफडी में पैसा रखते हैं अमेरिका में तो वहाँ पे 1 से 2% हमको रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है। एफडीज की बात अगर बॉन्ड्स में देखें तो तीन साढ़े तीन परसेंट, मगर वहाँ पे जो इन्फ्लेशन है वो 8% है। मतलब हम ये देख सकते हैं कि अगर हम लोग बैंक में पैसा रखते हैं 1 लाख रुपए तो हमको पूरे साल में सिर्फ 2000 रुपये उस पर रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा, मतलब 1,02,000 हो जाएगा। और जो इन्फ्लेशन है वो 8% आपसे बढ़ रहा है, तो कहीं ना कहीं 6000 रुपीज़ हमारा पैसा और घटेगा और ये मार्केट में एक पैनिक सिचुएशन क्रिएट कर रहा है। और जिसपे जो यूएस है वो जल्द से जल्द इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना चाहता है, वो इन्फ्लेशन 2% के नज़दीक में, 2% के नीचे लेके आना चाहते हैं और इसके लिए उनको जल्द से जल्द रेट हाइक करना होगा। और इसी, इसी तरीके से वो कंटिन्यू अपने रेट्स हाइक कर रहे हैं जैसे वो इन्फ्लेशन को कंट्रोल कर सकें। अगर इन्फ्लेशन कंट्रोल होता है तो यहाँ पे देखें तो अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट कम हो रहा है और इन्फ्लेशन कंट्रोल, तो मार्केट में मनी सप्लाई कम होगी और मनी सप्लाई कम होने से मार्केट में जो पैसा इजीली अवेलेबल नहीं होगा, लिक्विडिटी अच्छी नहीं होगी, क्योंकि अगर पैसा महंगा मिलेगा तो लोग अवॉइड करेंगे लोन लेना, और अगर लोन लेना अवॉइड करेंगे तो मार्केट में पैसे का इन्फ्लो कम होगा और इन्फ्लो कम होगा तो इन्फ्लेशन जरूर कंट्रोल में आ सकता है, मगर ग्रोथ में भी इसका हमको असर देखने मिलेगा। और इन्फ्लेशन कंट्रोल में लेने के लिए जैसे रेट हाइक हो रहे हैं तो इंटरेस्ट बर्डन भी कंपनीज पे बढ़ेंगी। जो कंपनीज ने लोन लिया है उस कंपनी के ई एम आईज बढ़ेंगे, इंटरेस्ट कॉस्ट बढ़ेगा, तो कंपनी के प्रॉफिट पे भी इसका असर देखने मिलेगा। और यहाँ पे देखें तो इंडिया में, इंडिया में भी 16 से 18 महीने के उच्चतम स्तर पर इन्फ्लेशन चल रहा है और यहाँ पे देखें तो 8.5% के ऊपर इंडिया में इन्फ्लेशन है। अगर बात करें इंडियन इन्फ्लेशन की तो यहाँ पे देखें तो जो क्रूड ऑयल के प्राइजेस बढ़े हैं वो ज़्यादा मैटर करता है और क्रूड ऑयल के प्राइजेस के वजह से ओवरऑल इन्फ्लेशन बढ़ा हुआ है इंडिया में। अगर क्रूड ऑयल के प्राइजेस you, Ukraine और रशिया का अगर वॉर नहीं होता तो इंडिया में इसका इफेक्ट हमको इतना देखने को मिलता, क्योंकि इंडिया ने कोविड में कोई भी पैसे प्रिंट नहीं किए थे, जैसे यूएस गवर्नमेंट ने इतने पैसे प्रिंट किए थे, इतनी लिक्विडिटी क्रिएट करके रखी थी अपने कंट्री में, मगर इंडिया ने कोई भी नए पैसे प्रिंट नहीं किए थे। तो मगर जो इंडिया का इन्फ्लेशन है वो कहीं ना कहीं इफेक्ट कर रहा है। जो ऑयल के प्राइसेस बढ़े हुए हैं क्रूड ऑयल के, इसकी वजह से डीजल और पेट्रोल महंगा हुआ है, उसकी वजह से यहाँ पे एक इन्फ्लेशन का मार हमको देखने मिल रहा है। जिस तरीके से इन्फ्लेशन वहाँ बढ़ रहा है और रेट हाइक हो रहे हैं फेडरल रिजर्व की तरफ से, वैसे ही इंडिया में भी फेडरल रिजर्व के हिसाब से रेट हाइक होंगे। और ये रेट हाइक होने के वजह से, ये रेट हाइक होने की वजह से हम लोग को ये, ये समझ में आएगा, ये समझ में आएगा कि मनी सप्लाई कम होगी मार्केट में, और मनी सप्लाई अगर मार्केट में कम होगी तो हमको जो ग्रोथ है उस पर भी इसका असर देखने को मिलेगा। नमस्कार, मैं अजीत सिंह स्वागत करता हूं आपके चैनल Thakur Capital में। हम देख रहे हैं Daily Market Review. Nifty और bankNifty का परफॉर्मेंस क्या होगा, आगे क्या हो सकता है, इन समझने की हम कोशिश करेंगे Technical चार्ट के हेल्प से। अगर आज देखें तो बहुत ही बहुत ही क्रूशियल सपोर्ट Nifty ने ब्रेक कर दिया है, जो बिल्कुल भी एक अच्छा संकेत नहीं है। मतलब मार्केट एक रिसेशन की तरफ बढ़ रहा है। आज ये सपोर्ट ब्रेक होता हुआ हमको दिखा और ऐसा लगता है कि अब मार्केट एक रिसेशन की तरफ बढ़ रहा है। ऐसा क्यों? क्योंकि मार्केट ने प्रीवियस सपोर्ट 7 मार्च के सपोर्ट को अब तक नहीं ब्रेक किया था, मगर आज, आज गैप डाउन ओपनिंग, मतलब वीकली चार्ट्स पे गैप डाउन ओपनिंग के साथ 5.19% Nifty माइनस रहा, 841 पॉइंट, जो बिल्कुल भी एक अच्छा संकेत नहीं है। मतलब मार्केट एक इन्फ्लेशन की तरफ दौड़ता हुआ हमको नजर आ रहा है। अब बात करें हम लोग थोड़ा सा डेली चार्ट्स पे, डेली चार्ट्स कैसे लग रहे हैं। हम लोग ये देख सकते हैं डेली चार्ट्स में कुछ देर तक सस्टेन किया था Nifty ने इस लेवल को, हम लोग ये देख सकते हैं जो लेवल था 15,671, उसके बाद एक शार्प सेलिंग प्रेशर देखने मिला और मार्केट ने, मार्केट ने इस क्रूशियल सपोर्ट लेवल को ही ब्रेक कर दिया और बिल्कुल भी अब मार्केट यहाँ से अच्छा नहीं लग रहा है। मतलब हम लोग ये देख सकते हैं भले ही एक शॉर्ट कवरिंग आ जाए पर ओवरऑल मार्केट डाउन साइड में ही रहेगा, ऐसा लगता है मार्केट्स को देख के। अब, अब बात करें वीकली चार्ट्स, हम लोगों ने देखा कि किस तरीके से एक बहुत बढ़िया सपोर्ट जोन को, बहुत बढ़िया और शानदार सपोर्ट जोन को मार्केट ने ब्रेक कर दिया। ये देख सकते हैं हम लोग इस जोन में जो हम लोगों ने जोन क्रिएट करके रखा है, क्योंकि यहाँ से एक लाइफ टाइम हाई बना था इस जोन से ही, हम लोग ये देख सकते हैं। यहाँ की बात करें हम लोग, इसी जोन से लाइफ टाइम हाई बना था और इसी जोन से, इसी जोन से हम लोग को ये हम लोग देख सकते हैं, इसी जोन से हम लोग को वापस बाउंस भी देखने मिला था कम से कम दो बार, एक बार मार्च में और एक बार मई में। और अब जून में, जून मंथ में काफ़ी काफ़ी एग्रेसिवली यहाँ पे सेलर ने अपनी पोजीशन बिल्ड की और मार्केट पे वो कंट्रोल लेते हुए दिख रहे हैं। मतलब वो अब मार्केट को लीड करेंगे और मार्केट अब बायर्स के कंट्रोल में है। ये पूरी तरीके से बायर ने साफ कर दिया है आज, जिस तरीके का मूवमेंट रहा है आज के दिन। अब बात करें मंथली चार्ट पे, मंथली चार्ट के बाद बात करें तो इस मंथ में अभी तक 995 पॉइंट Nifty माइनस रहा 6%, तो बिल्कुल भी एक अच्छा संकेत नहीं है। हम लोग ये देख सकते हैं कितनी शार्प, शार्प सेलिंग कैंडल हमको देखने मिल रही है।
अब बात करते हैं Bank Nifty की। Bank Nifty की बात करें तो Bank Nifty ने अब तक अपना सात मार्च या आठ आठ मार्च का जो लो है वो अभी तक ब्रेक नहीं किया है, एक अच्छा संकेत है। मगर ओवरऑल Bank Nifty भी आज 721 पॉइंट गिरा और Bank Nifty ने अपने प्रीवियस क्रूशियल सपोर्ट को ब्रेक किया है, जो बिल्कुल भी एक अच्छा संकेत नहीं है। हम लोग ये देख सकते हैं, इस सपोर्ट की बात कर रहे हम लोग थर्टी थ्री थाउजेंड सिक्सटी का जो सपोर्ट था वो ब्रेक किया है और यहाँ से मार्केट अच्छा नहीं लग रहा है। मतलब यहाँ पे देखें अगर मार्केट ने थर्टी टू थाउजेंड टू हंड्रेड के लेवल्स को ब्रेक कर दिया Bank Nifty ने, तो हम लोग मार्केट में और भी एक पैनिक सिचुएशन देखेंगे। मतलब मार्केट एक रिसेशन की तरफ बढ़ रहा है, ऐसा आज इंडियन इंडियन stock market को भी देख के लग रहा है। बात करें हम लोग वीकली चार्ट्स की, तो वीकली चार्ट्स में ये देख सकते हैं किस तरीके से कंटिन्यू एक सेलिंग प्रेशर रहा है। मतलब ये देख सकते हैं कि लास्ट वीक में साढ़े पाँच परसेंट और इस वीक में तक दो परसेंट, सात परसेंट Bank Nifty गिर चुकी है इस दो trading वीक्स में। अभी एक फ्राइडे का trading वीक बाकी है। हम लोग ये देख सकते हैं कितना तेज, कितना सेलिंग प्रेशर है मार्केट में, हम लोग ये देख सकते हैं अच्छी तरीके से। अब बात करते हैं मंथली चार्ट की। मंथली चार्ट पे देखें तो इस मंथ में अभी तक 694 पॉइंट Bank Nifty माइनस है दो परसेंट। कंपेयर करें अगर Nifty के साथ तो Nifty से कम गिरी है Bank Nifty, मगर ओवरऑल ओवरऑल जो कैंडल्स हैं वो बड़े बड़े बन रहे हैं। मतलब यहाँ पे सेलर लीड करते हुए लग रहे हैं मार्केट में, जिस तरह के कैंडल्स बन रहे हैं। अब ईएमएस की बात नहीं करेंगे आज, क्योंकि हर ईएमए के नीचे ही प्राइस होगा, क्योंकि इतनी सेलिंग प्रेशर है। हम लोग ये देख सकते हैं, वो वीकली चार्ट्स हो या मंथली चार्ट हो, हर हर एक कैंडल्स पे यहाँ पे देखें तो ईएमएस के नीचे होगा। आज हम लोग डायरेक्टली बात करेंगे एनएससी की साइड पे। देखें तो 331 पॉइंट माइनस रहा Nifty, सिर्फ दो कंपनियां प्लस रही और अड़तालीस कंपनियां माइनस रही। बर्नल शेयर्स में बर्नल शेयर्स में ब्रिटानिया और नेस्ले इंडिया रहे और गिरनल शेयर्स में Hindalco, Tata steel, ONGC, Coal India, Tata Motors, ये सब गिरनल शेयर्स में रहे। मोस्ट एक्टिव शेयर्स हम लोग देखें तो Reliance industry, Bajaj finance, Tata steel, Maruti, Infosys में मोस्ट एक्टिव शेयर्स रहे। और सबसे ज़्यादा जो क्वांटिटी ट्रेड हुई अगर हम लोग उसकी बात करें तो वो कंपनी है Idea, GTL infra, Yes bank, RBL bank में सबसे ज़्यादा क्वांटिटी ट्रेड हुई। अगर हम आपको थोड़ा सा भी stock market के बारे में अपडेट कर पा रहे हैं, कुछ बता पा रहे हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें इस वीडियो को अपने फ्रेंड और रिलेटिव के साथ कि वो भी stock market के मूवमेंट को बेहतर तरीके से समझ सकें। नमस्कार, धन्यवाद।